Energy drink से होने वाले छह नुकसान जो आपसे छिपाकर रखे जाते हैं। एनर्जी ड्रिंक्स को उन्नीस सौ सतासी में यूरोप में पहली बार लाया गया, उसके बाद से इनकी पॉपुलैरिटी सिर्फ बढ़ी ही है। दुनिया भर में लोग इंस्टेंट एनर्जी के लिए इन ड्रिंक्स का सेवन कर रहे हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह सेहत को कैसे नुकसान पहुंचा सकती हैं? ऐसे ही जानकारी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसी दुनिया जहां लोगों में सब्र नहीं रह गया है, अब सभी को फौरन परिणाम चाहिए होते हैं। ऐसे में लोगों का एनर्जी बूस्टिंग ड्रिंक्स की तरफ रुख कर लेना चौंकाने वाला नहीं है। ये ड्रिंक्स पीते ही आपको तुरंत एनर्जी मिल जाती है। Energy drink पीना भले ही अब फैशन का हिस्सा बन गया है, लेकिन क्या ये सच में वही है जिसका दावा किया जाता है? एक्सपर्ट्स की माने तो जितना हो सके आपको इन एनर्जी ड्रिंक्स से दूरी बनाकर ही रहना चाहिए। ये ड्रिंक्स भले ही आपको इंस्टेंट एनर्जी से भर देती हो, लेकिन लंबे समय में इनसे सिर्फ नुकसान ही होगा। आइए जानें एनर्जी ड्रिंक्स से होने वाले नुकसान के बारे में। नंबर वन, कैफीन का ओवरडोज से हाइपरटेंशन की समस्या। एनर्जी ड्रिंक्स कैफीन से भरपूर होती हैं, जो एक चिंता की बात है। आधा लीटर energy drink में कम से कम 200 ग्राम कैफीन होती है, जो 500 ग्राम तक भी जा सकती है। कैफीन का ज़रूरत से ज़्यादा सेवन हाई ब्लड प्रेशर, दिल की धड़कने बढ़ना, डर और कैल्शियम की कमी का कारण बन सकता है। नंबर टू, डायबिटीज़ का खतरा। कैफीन की उच्च खुराक के साथ चीनी की उच्च खुराक भी जाती है, जिसकी वजह से वजन बढ़ने लगता है। Energy drink की आधी लीटर बोतल में 220 कैलोरीज होती हैं, जिससे टाइप दो डायबिटीज़ का खतरा बढ़ सकता है। नंबर थ्री, चिंता बढ़ सकती है। कुछ लोगों में जेनेटिक कारणों से बेचैनी की समस्याएं शुरू हो सकती हैं। एडेनोसाइन रिसेप्टर्स में किसी भी तरह का बदलाव उन लोगों में चिंता पैदा कर सकता है जो नियमित रूप से Energy Drink का सेवन करते हैं। ऐसा हाई कैफीन की वजह से होता है। नंबर फोर, दांतों से जुड़ी समस्याएं। एनर्जी ड्रिंक्स चीनी से भरपूर होती हैं, जो आपके दांतों की सेहत पर असर डालती हैं। इनमें मौजूद चीनी आपके दांतों के इनामेल को खत्म करती है, जिससे हाइपर सेंसिटिविटी, कैविटी आदि की समस्याएं शुरू हो जाती हैं। नंबर फाइव, पानी की कमी और कमजोरी। एनर्जी ड्रिंक्स का इस्तेमाल शरीर में तुरंत एनर्जी बूस्ट करने के लिए किया जाता है। यही वजह है कि लोग इसे वर्कआउट या फिर कोई स्पोर्ट खेलते वक्त पीते हैं। अगर इसे आप पानी की जगह पीना शुरू कर देते हैं तो इससे शरीर में पानी की कमी होने लगती है, कैफीन का उच्च स्तर आपके किडनी फंक्शन को बिगाड़ता है और शरीर में डिहाइड्रेशन होने लगता है। नंबर सिक्स, लग जाती है लत। Energy Drink पीने का एक और नुकसान यह है कि इससे कैफीन की लत लग जाती है। वर्कआउट सेशन से पहले आपको हर बार लगेगा कि एक बोतल पी ही लें। समय के साथ आपका इन ड्रिंक्स के बिना कोई भी काम करना मुश्किल हो जाएगा। डिस्क्लेमर लेख में उल्लिखित सलाह और सुझाव सिर्फ सामान्य सूचना के उद्देश्य के लिए हैं और इन्हें पेशेवर चिकित्सा सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। कोई भी सवाल या परेशानी हो तो हमेशा अपने डॉक्टर से सलाह लें। धन्यवाद।